कि अलिक्ला को पिएच मीटर हम लोग डील कर रहे है नि आ इंस्ट्रूमेंट चायना की कमपनी यह अनिधा पीस्टária चैना की सबसे बड़ी मैनिफेक्चरिन्ग कंपनी घो इइन हैं इंस्ट्रॉमंट्स में डेल कर रही है पीज में कि युज करते हैं कि किसी भी लिकवर्ट की पीच को डिटेक्ट करने के लिए उसे हमें अंदादा होता है यह लीक्वर्ट अच्ट साइट पे है यह बेसिक साइट के उपर है अनीजा इस पर किये पुझे फुली जी ख GLP compliance के साथ है आए हम आपको इसके features के बारे में बताते हैं जब हम instruments को on करेंगे तो सबसे पहले हमारे पास इसमें user ID और password मांगेगा यह वो user ID हैं जो हम लोग ने इसके अंदर login की हो एड की होंगे जितने भी हमारे lab के users हैं उन सब के user ID वगरा बनेंगे तो जो जो GLP compliance में तो इसी से लेटेड है कि इसमें हर एक user का ID बना होगा फर एग्जेंपल अब यहां पे हमारा जफर नाम का ID बना हुआ है इसका पासफ़र्ड इंटर करेंगे 1234 इंटर पासफ़र्ड आप कोई भी रख सकते हैं हमने 1234 रखा है उसके बद पासफ़र्ड में जाने के बद वसारी चीज इसका अलेक्टोर्ड वगर डिटेट करने के बद आपको में स्क्रीन पर यह ले आएगा यह बेसिकली टच स्क्रीन और इसको टच स्क्रीन को यूज करने के लिए अनीजा इस्ट्रूमंट के साथ एक स्टाइलस आता है जो यह यूज करते हैं हम इसको अपरेटिंग के लिए सबसे पहले हम इसके मैनियू में जाएंगे मैनियू में मारे पास ऑप्शन रिपीट लास्स मेजरमेंट्स मैंज सेंपल आईडी मेजरिंग करना चाहूंगा सबसे पहले इंपॉर्डन फीचर इसका सिस्टम सेट अप के अंदर व्यू पिएज बफर ग्रूप के अंदर हम जाते हैं तो इसमें हमारे पास जो ऑप्शन है वो मुक्तलिफ डिफरंट बफर ग्रूप्स हैं जो मुक्तलिफ एक्रिडिट बॉडी से एक इसके अलावा इसके अंदर किस्टम ग्रूप भी एड कर सकते हैं अगर आपको इनके अलावा कोई बफर जो किसी ओ एक्रिडिट बॉडी से एक्रिडिट है तो आप उसका खुद से भी इसके अंदर एड कर सकते हैं बफर ग्रूप के बाद हम आपको इसका जो एक्स्टर is EC ID management E.C ID management जाते है इसमें basically EC means Electrode की मैंजमेंट कर्का आप ने अपने इसमेट ऎक्रूड बाया है तो छीमिम्नी फिर यद दो आपको की आप ऊश्शलिया होगी तो इसमें तो प्रतिया है हुआ है RAW इसमें हमारे पास करेंगे मारे ये मेरा एंगे तो The last measurement means that we have built-in method in this method उसके मताबिक इसके अंदर उसी method पर पीए चेक करेगा सबसे पहले वो यह पाँच आप्शन्स हैं यह चेक करते हैं सबसे पहले प्रिपार सेंपल सुलुशन इन अडवांस कि आप अपना सेंपल का सुलुशन अडवांस तियार करें इसके बाद ऐलेक्टोड को प्रॉपर्ली कुनेक्ट करें उसको कैलिपरेट करें ओर स्वուशन तैयार करें इसके बाद आप हमने नेख्स में जाएंगे नेक्स में हमारे पस्केर है कि इस मीटर के साथ व्ह में पह सब्सक्राइब साथ चाहरे है शर्ट सेवगा हुए है मैंपर किया और इसमिसे कारशन इसके नोडर काश्म सेव और शक्राइब करके नहीं है,गर आप लग रहा है कि ये कैलिब्रेशन ओके है तो ठीक है,गर आप समझ तें कि है कैलिबरेशन नहीं होके तो आप यहाँ पे देखे रुख़ान कर सकते है,शंबर मेंसके की कैलिबरेशन कर सकते है और इसके अलबा है यह शोड़ी सी इसकी रेटा, है जो व्क मिने के निलस देना होता है इसे नेक्स अुप्ञ भूठिशन में अगर जाते हैं तो इसकी यह है के कोंपोडर पर जाएगा प्रिंटर पर जाएगा यR किस पर जाएगा का आई डी क्या होगा है। जैसे के यह पर ते अ01 किसने मृटर भीस थी हैं इस अपकา चेंज पर प्रिंटर जाएगा यह रिए इसमीजब कर तो आम कॉम पार आपको कटे हैं तो इन ही आप अब हो गइए तो जी ऐल पी फाइट हे अहा है यह यह मौ झाल बूनत है आपने जो भी सैंपल करना है दुन् इंशूर के बास start measurement तो यह हमारी measurement स्टार्ट हो जाएगी अब जास हमने इसके निचे सेंपल आपने एलेक्टोड पर सेंपल लगाना है और उसकी pH यहां पर रिकॉर्ड होती जाएगी अब जब एक ही सेंपल हम यूज कर रहे होंगे तो वह उसी तरह ही उसकी pH अपडाउन अपडाउन होती रहेगी और यहां पर पूरा record होता जाएगा उसका pH का graphically आपको representation आजाएगी यह है कि अगर आपने continuously किसी सेंपल को रन करने तो आप इस तरह करेंगे इसके बाइस को stop करते हैं फिर इसमें एक option बड़ी important है store results जो भी आपके results आई है उसका storage है यहां पर इसके अंदर internally save हो रहा होगा view results आप कर सकते हैं इसमें सारे brief reports आज सकती है statistics आजाएंगे outputs आजाएंगे इसकी view options में आपने इसको search किस तरह करना है by id करना है by date करना है यह sample by name करना है आप किसी पी तरह से अपने data पूरा search कर सकते हैं कर सकते हैं कर सकते हैं